क्या कभी अंबर से सूर्य बिछड़ता है? क्या कभी बिन बाती दीपक जलता है? कैसी है अनहोनी, हर आँख हुई है नम। छोड़ गया जो तू, कैसे जिएँगे हम? तू ही किनारा, तू ही सहारा, तू जग सारा, तू ही हमारा, सूरज तू ही तारा। जय जयकारा जय जयकारा, स्वामी देना साथ हमारा।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव। तो आइए, बहुत आप लोग का फरमाइश हो रहा था और मैं लेके आ गया हूं वही बुक जिसका फरमाइश आपको चल रहा था। तो एनटीपीसी के लिए शुरू करते हैं और ये पहला चैप्टर से ही हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं। और ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें पूरा जो सेट है ये छब्बीस चार दो हज़ार सोलह फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था। तो हम इसमें आपको जहाँ जहाँ मैथ का प्रश्न है उसे सोल्व कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। और बहुत ही इत्मीनान से पूरा मिसलेनियस क्वेश्चन होगा, आप देखते जाइए इस वीडियो को पूरा अंत तक, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आने वाला है। तो सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ाते हैं दोस्तों, आपको सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिख गया होगा। और सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने जो है दोस्तों 0.14, ठीक है, बटा है, बटा है 1.4, ठीक है। उसके बाद है स्क्वायर, फिर माइनस है कितना 0.11 बटा है 1.1 और इसका स्क्वायर है, प्लस है, फिर है 0.13 और बटा है 1.3, इसका स्क्वायर है, और तब इतना का मान पूछा गया है। दोस्तों बड़ा सिंपल है, देखिए ना, ऊपर में है दो अंक बाद दशमलव, नीचे में है एक अंक बाद दशमलव, तो नीचे वाला दस गुना बड़ा है ऊपर वाले से। नहीं समझे कैसे? देखिए अगर मान लीजिए 0.14 है और नीचे में नीचे में कितना है 1.4 है, तो नीचे वाला ही बड़ा वैल्यू है। कैसे देखिए, ऊपर में दशमलव के बाद दो अंक है, यहाँ दशमलव से पहले भी एक अंक है, यानी दो अंक बाद दशमलव, यहाँ एक अंक बाद ही दशमलव है। अगर मान के चलिए ऊपर में दो अंक बाद दशमलव है, नीचे भी दो अंक बाद दशमलव हो जाए तो दशमलव से दशमलव कट जाएगा, तो एक जीरो अगर बैठा दे, दशमलव के बाद जीरो देने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब दो अंक बाद ऊपर भी दशमलव, दो अंक बाद नीचे भी दशमलव, अब दशमलव से दशमलव उड़ा दीजिए, बचा ऊपर में चौदह और नीचे बचा कितना एक सौ चालीस। अब देखिए चौदह से एक सौ चालीस को काटिएगा दस बार में, यानी वन एक बट्टा दस हो गया। यानी कि ऊपर वाला का नीचे वाला दस गुना है, यहाँ दो अंक बाद यहाँ एक अंक बाद, तो एक अंक का अंतर होगा तो दस गुना बड़ा होगा, दो अंक का अंतर रहेगा तो सौ गुना बड़ा या छोटा रहेगा। तो जिसमें ज़्यादा अंक बाद दशमलव है वह वैल्यू छोटा होता है। दोस्तों तो आपको ये पता चल गया ना कि इतना का मान जो है एक बट्टा दस आई इसका स्क्वायर माइनस, इसमें भी दशमलव इधर एक अंक बाद इधर दो अंक बाद, तो इसका ही दस गुना बड़ा होगा, तो एक बट्टा दस आई स्क्वायर लिख दिया, प्लस इसमें भी दो अंक बाद इसमें है एक अंक बाद, तो बस एक बट्टा दस आई इसका स्क्वायर लिख दिया। बात है समझ में? अब देखिए ये एक बट्टा दस के स्क्वायर माइनस में एक बट्टा दस के स्क्वायर प्लस में, बात खत्म। अब बच गया हमारे सामने एक बट्टा दस का स्क्वायर, इसका मतलब है कि एक बट्टा सौ, एक का स्क्वायर एक, दस का स्क्वायर एक सौ। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, अगर सौ हटाइएगा तो एक के दो अंक बाद दशमलव देना होगा, तो बस हो गया, कोई दिक्कत नहीं। बढ़ते हैं दोस्तों हम अगले सवाल की तरफ और देखते हैं कि अपना अगला सवाल क्या है, और बहुत ही आसानी से आपको हम सिखा दें, समझा दें, यही मेरा प्रयास रहता है। अगला क्वेश्चन हम लोग के सामने दूसरा बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, तीन एक चार छः पाँच सात तीन आठ एक चार। कहता है डाटा का रेंज ज्ञात करें, इसका रेंज ज्ञात करना है। दोस्तों सुनिएगा, हम आपको बहुलक वाला पढ़ाए हुए हैं, माध्य माध्यिका बहुलक पढ़ा दिए हैं, उसमें जाकर देख लीजिएगा, उसी में का एक ही टाइप क्वेश्चन है, रेंज ज्ञात करना है, रेंज ज्ञात करें। तो दोस्तों एक बात करिएगा, जब भी रेंज निकालना हो ना, रेंज निकालना हो तो आपको क्या करना चाहिए, सबसे बड़ा मान, सबसे बड़ा मान में से हम छोटा मान घटा देंगे, बस हो जाएगा। सबसे बड़ा मान में से छोटा मान घटा दीजिए। सबसे बड़ा वैल्यू इसमें कौन दिख रहा है, आठ दिख रहा है, और सबसे छोटा वैल्यू एक दिख रहा है। आपका रेंज जो हो गया, इस डाटा का रेंज हो गया कितना, सेवन। तो आइए बढ़ते हैं अगले सवाल पर, और ये पूरा मिसलेनियस है, हर चैप्टर से क्वेश्चन अलग-अलग चैप्टर से है यहाँ पर। दोस्तों अगला सवाल हमारे सामने है तीसरा, और तीसरा क्या कहता है, कहता है कि चौंसठ गुना पाँच के पावर फोर है, ठीक है, माइनस फिर पाँच के पावर फोर है और गुना सोलह है। अब इसमें यह कहा जा रहा है कि इतना बराबर क्या होगा, या तो आप पाँच के पावर 625 होता है इससे गुना करिए, पाँच के पावर 625 होता है, पाँच के पावर चार छः सौ पच्चीस होता है, सोलह से गुना करके घटाइएगा तो भी आंसर आ जाएगा। नहीं तो पाँच के पावर चार कॉमन ले लीजिए, कॉमन लेने का मतलब है इससे इसमें भी भाग और इससे इसमें भी भाग। इसमें भाग का मतलब दोस्तों माइनस या प्लस बाउंड्री होता है, तो बाउंड्री के इधर और बाउंड्री के उधर भाग देना है। इससे इसको जब भाग देंगे तो केवल चौंसठ बचेगा और ये माइनस, इससे इसमें भाग देंगे तो ये कटेगा, सोलह बचेगा। दोस्तों पाँच के पावर चार तो छः सौ पच्चीस होता है, हम लोग को पता है। और चौंसठ में से सोलह गया, चौदह में से छः गया आठ, बच गया पाँच में से एक गया चार, अड़तालीस, गुना कर दिया जाए। तो आठ से जब हम गुना इसे करेंगे तो ऐसे ही आठ छः के अड़तालीस और पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी पाँच हज़ार हो गया। तो पाँच हज़ार का एक जीरो लिख लेंगे, हासिल पाँच सौ हो गया। अब छः सौ चक्के चौबीस सौ और पच्चीस चौके सौ, यानी पच्चीस सौ हो गया। इसको गुना करके पच्चीस सौ और पाँच सौ और, तो तीन हज़ार, तीन हज़ार, यानी टोटल आपका आंसर तीस हज़ार हो गया। कोई दिक्कत तो नहीं, आपका आंसर तैयार है और वो आंसर है ऑप्शन सी। आइए दोस्तों अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। इसी लेवल का क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत हाई लेवल का क्वेश्चन नहीं होता है, आप लोग हाई लेवल मांग करते रहते कभी-कभी, तो वो आपने देखा होगा। आज मैंने दस बजे वीडियो डाला था, उस वीडियो को डिलीट करके फिर तीन बजे मैंने वो वीडियो डाला था, चूँकि सभी लोग के पास नोटिफिकेशन नहीं गया था। तो आपने देखा होगा एसएससी का मैंने क्वेश्चन पढ़ाया था उसमें। अब आपका जो एग्ज़ाम है इसमें बहुत हाई लेवल क्वेश्चन नहीं आएगा एनटीपीसी में, तो आपको यही पढ़ना चाहिए जो लेवल उसका पूछने का है या पूछा जा चुका है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर बढ़ते हैं और ये चौदह नंबर सवाल होगा जहां पर आपको मैथ होगा इस सेट में। सवाल क्या कह रहा है, दो धनात्मक पूर्णांक का योग पचपन तथा उनका अंतर नौ है, तो उनका गुणनफल ज्ञात करिए। दो धनात्मक पूर्णांक मान लेते हैं ए और बी, दो गो संख्या, और उनका योग कितना है पचपन। एक बात और कहता है उनका अंतर नौ है, यानी ए और बी का अंतर कितना है नौ है। तब कहता है कि उनका गुणनफल ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसमें बड़ी संख्या ए हो गया, कैसे? बड़ी में से छोटी घटेगा तब ना घट के प्लस में रिजल्ट आएगा। तो बड़ी संख्या ए हो गया, ए का मान अगर निकालना है तो दोनों जोड़ के पचपन प्लस नौ करके दो से भाग लगा लीजिए। जब भी दो संख्या का योग और दो संख्या का अंतर पता हो, वही दो संख्या का योग जिस संख्या का अंतर आपको पता है, तो ऐसी स्थिति में अगर बड़ी संख्या निकालनी है, बड़ी संख्या, तो आपको जोड़ के दो से भाग, पचपन नौ कितना चौंसठ, और चौंसठ को दो से भाग दे दीजिएगा, बत्तीस आ गया एक संख्या, और दूसरी यानी छोटी संख्या बी का मान, तो पचपन में से नौ घटाकर दो से भाग दे दीजिए। पचपन में से नौ घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह में से नौ गया छः, और ये बच गया आपका चार, इसमें दो से भाग तो कितना आ गया तेईस। दोस्तों अब सवाल हमें ये कहता है, सवाल ये कहता है कि उन संख्या का गुणनफल बता दो। ठीक है, ए इंटू बी का मान पूछा है, तो संख्या हमारे सामने बत्तीस और तेईस है, गुना तो कर ही सकते हैं। तेईस दूना छियालीस के छः हासिल चार, और तेईस तिहाई उनहत्तर और चार कितना तिहत्तर, उनहत्तर चार तिहत्तर, यानी सात सौ छत्तीस हम लोग के सामने आंसर, और वो आंसर हो जाएगा कौन? ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अगले सवाल पर और देखिए कितना आसानी से आपको समझ में आ रहा है। दोस्तों अब सोलहवां नंबर सवाल में हमारा मैथ का क्वेश्चन दिया हुआ है। कहता है कि यदि दस पुरुष, यदि दस पुरुष कार्य स्थल P से Q पर स्थानांतरित कर दिए जाते हैं तथा P और Q में पुरुषों की संख्या बराबर हो जाती है, कहता है तो P, P और Q में पुरुषों की संख्या बराबर हो जाती है। सवाल का है कि अगर 10 पुरुष को ना P से Q पर स्थानांतरित कर दिया जाएगा, माने दो गो काम चल रहा है, एक काम का नाम है P और दूसरे जहां काम चल रहा है वहां Q, तो P वाला का 10 आदमी Q में भेज दिया जाता है, तब कहता है कि संख्या बराबर हो जाता है। लेकिन कहता है कि यदि 20 आदमी Q वाला में से लेकर P वाला के जगह भेज दिया जाता है, P काम पर भेज दिया जाता है, तब कहता है, तब कहता है Q से P पर स्थानांतरित कर दिए जाते हैं, तो Q में पुरुषों की संख्या P से आधी हो जाती है, क्योंकि Q का 20 आदमी जब P में चल गया ना, तो Q में अब आदमी कितना रह गया जानते हैं? P वाला का आधा। दोस्तों एक बात और, इधर से अगर उधर जा रहा है तो इधर से जा रहा है तो इधर घटेगा, आज इधर गया उधर बढ़ जाएगा। तो देखिए सवाल को कैसे बनाना है। दो जगह है P और Q जहां पर काम चल रहा है, यहां से 10 आदमी जब पहली बार जाता है Q में तो संख्या बराबर हो जाता है, इसमें से 10 आदमी जाता है, इसमें से 10 आदमी जाता है तो घटा, और इसमें 10 शामिल हो जाता है, यही 10 आदमी गया इसमें शामिल हो गया, तब बोला है कि संख्या बराबर हो जाता है। अब देखिए समीकरण बन जाएगा P minus Q, क्योंकि प्लस Q इधर आए तो माइनस Q, अब माइनस दस उधर जाकर प्लस दस, तो दस दस बीस हो गया, ये समीकरण एक। अब दूसरा समीकरण क्या कह रहा है, ये जो P और Q दो जगह काम चल रहा है, इसमें कह रहा है कि अगर Q में से 20 पुरुष, Q में से 20 पुरुष कार्यस्थल P पर स्थानांतरित कर दिया जाए, यानी इसमें का 20 पुरुष निकालकर P पर भेज दिया जाए तो यहाँ प्लस हो जाएगा, जबकि यहाँ माइनस, यहाँ से निकला है यहाँ आया है। तब कहता है ये Q का जो संख्या है कितना हो जाएगा जानते हैं, इसका आधा, माने इस पूरे का आधा हो जाएगा Q वाला जनसंख्या, क्योंकि Q में से घटा है तो Q में से घटा तो कम हो गया, और कितना हो गया इसके संख्या का आधा। दोस्तों ये दो से उधर गुना हो जाएगा, इधर P plus बीस ठीक है अब बराबर दो से तो उधर टू क्यू अब माइनस बीस दूना चालीस, टू क्यू को इधर बुला लेते हैं तो P minus two Q अब बराबर माइन प्लस बीस उधर जाकर माइनस बीस तो माइनस साठ हो जाएगा। ये दूसरा समीकरण। दोस्तों अब इस समीकरण को हम लोग आसानी से हल कर सकते हैं, कैसे जरा देखिए ना, हम ऐसे कर सकते हैं, यहाँ आप लोग को दिख रहा होगा, देखिए एक समीकरण आपका p minus Q, तो p minus Q बराबर हो गया 20, और एक समीकरण ये p minus यहीं पर लिख देते हैं, क्या दिक्कत है, p minus Q बराबर कितना, सीधा 20 है, ये पहला समीकरण था, ठीक है। इसको हल करते हैं, तो इसको हल करेंगे तो एक काम करते हैं, ये तो अलग अलग है, टू क्यू है एगो क्यू है, इसी को हटा देते हैं, ये माइनस कर देंगे तो ये प्लस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, यानी माइनस है तो प्लस होगा, प्लस है तो माइनस होगा। अब प्लस पी माइनस पी गया, अब देखिए प्लस में टू क्यू और माइनस में, प्लस में एगो क्यू और माइनस में दो गो क्यू, तो एक क्यू बचा माइनस में, और इधर माइनस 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 में अस्सी हो जाएगा, माइनस माइनस गया, क्यू का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों अस्सी, तो क्यू का मान आपके सामने कितना निकल के आ गया है, अस्सी निकल के आ गया है। हमारा आंसर तैयार है। क्यू में पुरुषों की संख्या ज्ञात करने के लिए कहा था, अस्सी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ूं, हाँ तो अगला सवाल है भैया, अगला सवाल क्या कहता है जानते हैं? अगला सवाल जो सोलह नंबर है ना, अगला सवाल सोलह तो हो चुका हम लोग के सामने, अब मैथ का क्वेश्चन बाईस नंबर में है। अब क्वेश्चन ये कहता है के और एल एक काम को बीस दिन में कर सकते हैं, यदि के अकेला इस काम को साठ दिन में कर सकता है तो एल अकेला इसे कितने दिन में कर सकते हैं। देखिएगा दोस्तों, के और एल एक काम को बीस दिन में कर सकता है, के और एल एक काम को बीस दिन में कर सकता है, ठीक है, और जबकि जबकि यहां पर के अकेला उस काम को साठ दिन में कर सकता है, साठ दिन में कर सकता है, ठीक है दोस्तों। अब सवाल ये पूछता है तो एल अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा? बहुत सिंपल है, कोई जरूरत नहीं एलसीएम एचसीएफ से बनाने का, एलसीएम मेथड से। अरे भैया दोनों मिलकर कोई काम बीस दिन में तो एक दिन में एक बट्टा बीस, आ के अकेला कोई काम साठ दिन में तो एक दिन में एक बट्टा साठ, आ दोनों के काम में से के का काम निकाल देंगे तो एल का एक दिन का काम ना बच जाएगा, यानी साठ बीस का एलसीएम साठ, तो बीस तिहाई साठ यहाँ तीन, और साठ इकाई साठ तो यहाँ एक, तीन में से एक गया दो, दो बट्टा साठ काटेंगे तो एक बट्टा तीस, यानी एक दिन का काम हुआ एल का एक बट्टा तीस, यानी पूरा काम वो करेगा तीस दिन में, क्योंकि दोस्तों पार्ट का उल्टा डे होता है और डे का उल्टा पार्ट होता है, यही तीस को उलटिएगा तो एक बट्टा तीस होगा, होगा ना। बस आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, जरा ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल बहुत ही मजेदार सवाल है दोस्तों। सवाल ये कहता है कि निम्नलिखित को पढ़े और इस पर आधारित प्रश्न का उत्तर दें। पुष्पा तीन शर्ट खरीदता खरीदना चाहती थी, उसे निम्नलिखित ऑफरों का पता चला। पहला ऑफर है सुपर सेल, ठीक है, दूसरा है हॉल सेल, तीसरा है मेगा सेल, चौथा है बिग सेल। ये सब नाम है सेल करने का, अपना अपना वैरायटी। लेकिन कहता है कि सुपर सेल में सात सौ उनचास रुपया प्रति शर्ट की कीमत पर दो शर्ट ले और अगली शर्ट पर तीस परसेंट का छूट मिल रहा है। अगली शर्ट पर तीस परसेंट छूट मिल रहा है, यानी पहला जो कथन है जिसमें तीस प्रतिशत आपको छूट दिया जा रहा है। दूसरा बात समझिए, दूसरा सवाल, ये पहला कथन, अब दूसरा, दूसरा क्या कहता है, होलसेल रेट सात सौ निन्यानवे प्रति सेट प्रति शर्ट की कीमत पर दो शर्ट लें और अगली शर्ट पर चालीस परसेंट छूट। अब सात सौ निन्यानवे, सात सौ निन्यानवे का दो शर्ट लीजिएगा और एक और छूट है, मतलब एक और शर्ट लीजिएगा सात सौ निन्यानवे का, उस पर चालीस परसेंट छूट, यानी कि जो कीमत लगाने वाले हैं उसमें चालीस परसेंट छूट मिलने वाला है। तो इससे तो ये बेहतर है। अब तीसरा देखिए, तीसरा क्या कहता है, तीसरा कहता है कि मेगा सेल उन्नीस सौ निन्यानवे की दो शर्ट ले और एक शर्ट मुफ्त पाएं। दोस्तों भले ही उन्नीस सौ निन्यानवे लग रहा है, उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे का ही तो एक शर्ट आपको फ्री में मिलेगा। तो फ्री में मिलने का मतलब है कि ये सौ परसेंट छूट है। अब चौथा छूट क्या है सो देखिए, चौथा कहता है कि नौ सौ निन्यानवे प्रति शर्ट की कीमत पर दो शर्ट ले और अगली शर्ट पर नब्बे परसेंट का छूट मिलेगा। नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे का दो गो शर्ट ले लीजिए और एक शर्ट जो लीजिएगा उस पर नब्बे परसेंट छूट, फिर भी तो सौ परसेंट छूट न ना हुआ, यानी इसमें केवल नब्बे परसेंट छूट। सबसे ज़्यादा छूट तीसरा वाला है, यानी तीसरा में जो है मेगा सेल, यही होगा मेगा सेल, ऑप्शन बी में है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ूं आगे, आइए देखते हैं अगले सवाल को। अगला सवाल हमारे सामने कहता है एक आयत जिसका विकर्ण 15 मीटर और चौड़ाई 9 मीटर है का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। एक आयत जिसका विकर्ण 15 मीटर और चौड़ाई 9 मीटर है उसका क्षेत्रफल क्या होगा। दोस्तों कोई आयत हो, कोई आयत हो और इस आयत के आपको दिया हुआ है जिसका विकर्ण 15, विकर्ण कितना है 15, और उसके बाद कहता है चौड़ाई 9 है, चौड़ाई 9 है, तो एक बात, विकर्ण 15 चौड़ाई 9, अच्छा ये एक समकोण त्रिभुज हो गया ना दोस्तों, समकोण त्रिभुज, क्योंकि यहाँ पर 90 डिग्री का कोण होगा, है ना, 90 डिग्री, ये 9 है, ये 15 है, तो ये 13 हो जाएगा क्या, 13 की 12 हो जाएगा, 12, 15 के स्क्वायर 225 और 9 के स्क्वायर इक्यासी, 9 का स्क्वायर कितना इक्यासी, सॉरी 18 लिखा जा रहा है, इक्यासी हो ही गया, 144 पाँच में से गया 4 और ये इक्कीस में से 8 गया 14, 144 हो गया।
चलिए तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सॉरी ये 22 में से 8 गया तो 14, यानी 144, और 144 का वर्गमूल कितना होता है? 12, यानी ये 12 है, 9 है, 15 है। दोस्तों 12 9 मिल गया, आपको क्षेत्रफल बताना है तो लंबाई गुने चौड़ाई होता है, 12 गुना 9 कितना होता है? 108। तो अगर मीटर है तो वर्ग मीटर और सेंटीमीटर है तो वर्ग सेंटीमीटर आंसर कहेंगे। ठीक है दोस्तों, आइए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल था दोस्तों इसमें 44 नंबर, जो कि मैथ का सवाल है। क्या कहता है? कहता है कि एक वस्तु 22% हानि पर 7020 रुपया में बेची गई, वस्तु का क्रय मूल्य क्या था? तो 7020 रुपया में बेची गई और 22% हानि हुआ था। हानि कितना? 22% का। दोस्तों 22% का मान ग्यारह बटा पचास, क्योंकि बाईस बटा सौ तो बाईस का आधा ग्यारह और सौ का आधा पचास। हानि है तो इसको घटाइए, पचास में से ग्यारह घटाइए तो कितना? उनचालीस, उनचालीस बटा पचास। नीचा वाला जीव का तीव लिखना है, पचास में से ग्यारह गया उनचालीस, नीचा वाला जीव का तीव। लाभ रहता तो जोड़ते, पचास में ग्यारह इकसठ यहाँ लिखते। अब दोस्तों इसी को उलट कर गुना कर दीजिए, क्योंकि क्रयमूल्य जानना है। अगर विक्रयमूल्य पता हो, क्रयमूल्य पता करना हो तो उल्टा गुना, और क्रयमूल्य पता होता, विक्रयमूल्य पता करना होता तो सीधा गुना। अभी उल्टा करेंगे तो उल्टा यानी पचास ऊपर उनचालीस नीचे, इससे काटेंगे तो अट्ठारह और एक जीरो, एक सौ अस्सी बार में एक सौ अस्सी गुने पचास तो डबल जीरो हो जाएगा, अठारह पचे नब्बे, नौ हजार आंसर हो जाएगा। दोस्तों हमारा आंसर तैयार है और वो आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने दोस्तों, और बड़ा खूबसूरत प्यारा सा उनचास नंबर में फिर मैथ है। और क्या कह रहा है? कहता है कि दस हजार की दो राशि में से प्रत्येक राशि दो प्रतिशत के लिए निवेश की गई, पाँच प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पर, और दूसरा है वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की समान दर पर, माने पाँच परसेंट की ही दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर। तो अब कहता है परिपक्वता मूल्य में क्या अंतर आएगा? तो कहता है कि उसके ब्याज में कितना का अंतर आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा, पहले जो मूलधन है वो है दस हजार, मूलधन कितना है? दस हजार, रेट पाँच परसेंट, तो कहता है दो बरस में सी I S I का अंतर कितना होगा। दोस्तों दो बरस में सी I S I का अंतर केवल रेट का स्क्वायर और दशमलव दो अंक बाद, बस रेट के स्क्वायर दशमलव दो अंक बाद, ये हो गया प्रतिशत सी I S I का अंतर। लेकिन आपको तो निकालना है, ये रेट का स्क्वायर किए, पाँच का स्क्वायर पच्चीस दशमलव दो अंक बाद, ये ट्रिक है, मैंने सी I S I भी पढ़ा रखे हैं, सारे चैप्टर लगभग मैंने पढ़ा दिए हैं। अब आपको अगर रुपया में निकालना है, यानी कि अगर रुपया में बताना है कितना अंतर हुआ, तो इस दस हजार का दोस्तों दस हज़ार का zero point two five percent, आप परसेंट का मतलब बट्टा में सौ, ठीक है। अब इस दशमलव को उड़ाएंगे तो दो जीरो और आएगा नीचे में। अब हमें काट देना होगा इस चार जीरो से इस चार जीरो को, आपको जो बच गया ऊपर पच्चीस रुपया, यही हो गया आपका पच्चीस रुपया ब्याज में अंतर सी आई और एस आई में। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ये मिसलेनियस क्वेश्चन था तो आपके लिए और बेहतर है, एक तो रिवाइज हो गया, ठीक है दोस्तों। और हाँ दोस्तों, हमारा जो देखिए मैं पहले ही बोल रखा हूँ कि कभी भी पेड क्लास के लिए मेरा क्लास कभी बंद नहीं होने वाला है। ये जो फ्री वाला क्लास चल रहा है यही चलते रहेगा, लेकिन बहुत सारे विद्यार्थी मांग करते हैं कि सर आपका जो पेड क्लास चलता है, केवल हम एक ही बैच पढ़ाते हैं, एक बैच के अलावा हम कोई बैच भी नहीं पढ़ाते हैं, केवल सौ रुपया महीना और उसमें लाइव होके हम पढ़ाते हैं। लाइव इसमें इसलिए नहीं होते कि इतना ज़्यादा कमेंट होता है कि कमेंट नहीं पढ़ पाए और सब लोग को एक सिस्टम से नहीं पढ़ा पाए, इसलिए हमने इसमें तरकीब रखा है कि हम रिकॉर्डेड वीडियो देंगे तो आप टाइप बाय टाइप देख पाएंगे। दूसरी चीज़ें, अगर जिन्हें भी पेड क्लास करना होता है तो केवल एक सौ रुपया महीना देना होता है और वो कर पाते हैं। तो जो विद्यार्थी मांग कर रहे थे सर नंबर दीजिए नंबर दीजिए, तो सबको पर्सनल नंबर देना मुश्किल हो जाता है कमेंट बॉक्स में जाके, इसलिए मैंने यहाँ पर नंबर लिख दिया है। जिनको ज्वाइन करना होगा तो रात में एक ही बैच चलता है, वो आठ से नौ, उसके अलावा कोई नहीं। और फिर मैं हाथ जोड़कर आप सबसे कहता हूँ कि मेरा ये फ्री वाला क्लास कभी भी बंद न होने वाला है। आप पेड क्लास करो या ना करो, गणित हम यहाँ पढ़ाएंगे ही। बात आ गया समझ में? तो चलिए, और जिनको जुड़ना है कि भाई हमारे व्हाट्सएप पर जुड़ के वो हमें वीडियो दे पाएंगे, तो यहाँ हमारे स्टाफ काम करते हैं, तो उस पर आप मैसेज कर लीजिएगा। हाँ, एडमिशन जल्दी वहाँ नहीं होगा, हो सकता है कि आपको एक आध सप्ताह टाइम लग जाए, क्योंकि बहुत सारे मैसेज होते हैं तो सारे मैसेज को आदमी देखता है और बहुत मुश्किल चीज़ होता है। तो चलिए, ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट करें और मुझे बताएं कि कैसा आपको लगा ये वीडियो। अगला क्या इसी को जारी रखें या फिर घटना चक्र ही चलेगा। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में।